आज ए गवर्णिंस की मदग से ग्राम पंच्रायतों के विकास कार्य की मॉनिचरिंग बड़े अच्छे धंग से हो रही है इसलिए मन्रेगा और पियम आवास जैसे योजनाओं से जड़े कार्य भी आज ए गवर्णिंस की सहायता से पंच्रायतें कर रही है इन सभी विकास कार्यों को करने के लिए पंच्रायतों के पास पैसों की कोई कमी नहीं है ऐसे में यह जरूरी है कि पैसों के साथ साथ जवाब देही भी तै की जाए इसलिए इग गवर्णिंस के तहट इस बात को भी ध्यान में रखा गया है कि नीतियों, कारिक्रमों वा योजनाओं के परिणामों को जानने के लिए समय समय पर और जिचकार्य होते रहें क्या है सोशल ओजिट लोगतंत्र के हर काम में जनता की भागिदारी जरूरी है इसलिए पंचायते ओजट कार्य में सीधे जनता को शामल करती है जनता सरकार द्वारा किये गए कार्यों का हिसाब लेती है आसान भाशा में इसे ही सोशल ओजट कहा जाता है इसमें किसी भी तरह की गड़बड़ी की आशनका ना के बरावर है क्योंकि सोशल ओजट का कारय किसी एक आगमी द्वारा नहीं बल्कि लोगों के समुह द्वारा होता है सोशल ओजट का सबसे अच्छा उधारन महात्मा गांधी राष्ट्रिय रोजगार गैरिंटी अधिनियम है इस योजना में सोशल ओजट का प्रावधान किया गया है कानून के अनुसार साल में दो बार महात्मा गांधी राष्ट्रिय रोजगार गैरिंटी अधिनियम से जुड़े कार्यों का ग्राम सभा द्वारा सोशल ओडिट किया जाना आवश्यक है सोशल ओडिट करने के लिए पंचायत क्षेत्र के रेजिस्टर्ड वोटर्जी एक साजे मंच के तहत सभी कार्यों का हिसाब किताब लेते हैं है ना ये कमाल की बात ग्राम मेड़क शेत्र में मजबूत लोकत्र का इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है चलिए आपको विस्तार से बताते हैं कि आखर सोशल ओडिट की प्रक्रिया क्या है कैसे किया जाता है सोशल ओडिट सबसे पहले ग्राम सभा सोशल ओजिट समिती का अच्छाय अनकरती है इस समिती में आवश्यक्ता आनुसार पांच से दस व्यक्ति हो सकते हैं ये समिती जिस कारिक्रम या योजना की सोशल ओजिटिंग करती है उससे संबंधित सभी दस्तावेज और सूचनाय मंगवाती है एकत्रित दस्तावेजों की जांच पर्टाल की जाती है किसी भी तरह की गड़बड़ी ना हो इसके लिए उनका मिलान कारियों की गुणवत्ता तथा लोगों के अनुभवों एवं विचारों के साथ किया जाता है इसी जांच पर्टाल के आधार पर एक रिपोर्ट बनाए जाती है जिसे ग्राम सभा की सेहमती से उच्चा अधिकारियों के पास भेजा जाता है सोशल ओडिट को इगवननेंस ने निम्न लिखित तरीकों से सरल इवं मजबूत बनाया है सोशल ओडिट में इगवननेंस का महत्व जवाब देही के प्रती जागरुपता जन सहभागिता बढ़ाना कार्य इवं निर्णे प्रक्रिया आसान बनाना अधिकारों के बारे में जागरुपता लाना निग्रानी और नियंत्रण आसान बनाना इगवननेंस से सोशल ओडिट को लाब मॉनिटरेंग फीडबाक अकाउंटिबिलिटी ट्रांस्पिरेंसी जाम पंचायतों की मजबूती सोशल ओडिट रिपोर्ट कैसे देखें आज इगवननेंस के माध्यम से हम सोशल ओडिट की रिपोर्ट भी देख सकते हैं उदारण के लिए अगर आपको मन्रेगा यूजना का सोशल ओडिट देखना है तो वो आप धर बैठे ही देख सकते हैं इसके लिए बस आपको नरेगा की आधिकारिक वेबसाइट पर जाना है वेबसाइट पर जाने के लिए वेब ब्राउजर में www.narega.nic.in लिखें आपकी स्क्रीन पर वेबसाइट का होम पेज खुल जाएगा यहाँ उपस्तित सोशल ओडिट के आप्शन पर क्लिक करें क्लिक करते ही आपके सामने मंडरेगा सोशल ओडिट रिपोर्ट का पेज खुलेगा यहाँ आपको कई ओप्शन दिखाई देंगे आपको व्यू सोशल ओडिट कैलेंजर रिपोर्ट पर क्लिक करना है उसके बाद आपके सामने सभी राजियों की सूची खुल जाएगी आपको जिस राजियों की social audit report देखनी है उसका चैन करना है चैन करते ही आपके सामने एक format आएगा इस format में आपको financial year, district और block का चैन करना है इस format में financial year, district और block का चैन करने के बाद get report पर click करना है click करते ही आपकी स्क्रीन पर audit report आजाएगी इस प्रकार आप social audit report देख सकते है e-governance social audit हुआ आसान, हिसाब किताब रखना हुआ आसान